दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग pms के बारे में बात करने वाले हैं। ये pms क्या होता है और pms से रिलेटेड सारी बातें इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो आप स्टार्टिंग से लेके एंड तक पूरा देखिएगा। चलिए फिर से वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, pms का फुल फॉर्म है portfolio management services. ये जो pms होता है इसमें क्या होता है, आपका जो डीमैट अकाउंट होता है प्रोफेशनल्स मैनेज करते हैं, प्रोफेशनल्स हैंडल करते हैं आपके डीमैट अकाउंट को, और उन प्रोफेशनल्स को pms का पोर्टफोलियो मैनेजर बोला जाता है। आपका डीमैट अकाउंट रहेगा, प्रोफेशनल्स लोग उसको मैनेज करेंगे, मतलब आपके डीमैट अकाउंट में जो भी शेयर खरीदे और बेचे जाएंगे प्रोफेशनल्स के द्वारा खरीदे और बेचे जाएंगे, वही लोग मैनेज करेंगे आपके डीमैट अकाउंट को। आपको एक मुश्त रकम pms में डालनी होती है, एक मुश्त रकम डालने के बाद आपका काम वहाँ पे ख़त्म हो जाता है, फिर काम शुरू होता है पोर्टफोलियो मैनेजर का, वही आपके अकाउंट को हैंडल करता है और आपको स्टॉक मार्केट से रिटर्न बनाकर देता है। दोस्तों, पहली नज़र में देखें तो pms mutual fund की तरह हमें दिखता है, बट ये mutual fund से बिल्कुल अलग है। mutual fund में क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे लोग एक पर्टिकुलर mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं एक कॉमन गोल के साथ में, बट pms में वैसा नहीं होता दोस्तों। pms में आपको सेपरेटली इन्वेस्ट करना पड़ता है और pms का जो पोर्टफोलियो मैनेजर होता है वो सेपरेटली हर एक इन्वेस्टर की नीड के हिसाब से उसके पोर्टफोलियो को मैनेज करता है। सभी के पोर्टफोलियो को एक ही जैसा मैनेज नहीं किया जाता है। इन्वेस्टर की नीड के हिसाब से इन्वेस्टर कितना रिस्क लेने के लिए तैयार है, कितना कंजर्वेटिव है, उस सारी चीज़ों को देखते हुए pms का जो पोर्टफोलियो मैनेजर है वो उस अकाउंट को हैंडल करता है, उस पर्टिकुलर बंदे के डीमैट अकाउंट को हैंडल करता है। जबकि mutual fund में वैसा नहीं होता है। mutual fund जैसा चलेगा वैसा ही चलेगा। आपको अगर उसमें इन्वेस्ट करना है तो आप उसमें कर सकते हो। आपने mutual fund में इन्वेस्ट कर दिया तो mutual fund के जो रूल्स हैं वो सभी के लिए कॉमन रहते हैं, हर एक के लिए अलग अलग नहीं रहते। बट pms के लिए आपके लिए सेपरेटली आपका पोर्टफोलियो आपके हिसाब से डिज़ाइन किया जाएगा। आपको किस तरीके का स्टॉक मार्केट में रिस्क लेना पसंद है, कितना रिटर्न आपको चाहिए, उस सारी चीज़ों को देखते हुए pms का जो पोर्टफोलियो मैनेजर है वो आपके डीमैट अकाउंट को हैंडल करता है। दोस्तों, एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ mutual fund में पैसा इन्वेस्ट करने का क्या मतलब है और pms में पैसा इन्वेस्ट करने का क्या मतलब है। देखिए दोस्तों, जब आप mutual fund में पैसा इन्वेस्ट करते हो that means आप एक ऐसे टैक्सी में बैठे हो जिसमें आपके अलावा नौ लोग और बैठे हैं। तो वो जो टैक्सी का ड्राइवर है उसके ऊपर दस लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो वो बहुत ही संभल कर अपनी टैक्सी चलाएगा। वो बिल्कुल नहीं चाहेगा कि मेरी गलती की वजह से दस लोग मरे। अगर टैक्सी ठुक गई तो दस लोग मरेंगे। तो ये एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उस पर्टिकुलर टैक्सी ड्राइवर के ऊपर। तो बहुत ही संभल कर टैक्सी चलाएगा, भले ही डेस्टिनेशन पर पहुंचने पहुंचने में थोड़ा लेट हो जाए, बट उसके लिए प्राइम फोकस क्या रहेगा कि लोगों की सेफ्टी, दस लोग हैं इनकी सेफ्टी प्राइम फोकस रहेगा, भले ही डेस्टिनेशन पर पहुंचने में लेट हो जाए। तो इस तरीके से होता है mutual fund. तो जहाँ पर mutual fund में मतलब हम देखते हैं कि कई बार हम सुनते हैं कि mutual fund में लॉस नहीं होता है, बट लॉस होता है, बट लॉस होने के चांसेस कम रहते हैं, क्योंकि जो टैक्सी ड्राइवर है that means जो mutual fund का फंड मैनेजर होता है वो संभल कर इन्वेस्टर के पोर्टफोलियो को मैनेज करता है ताकि भले ही ज़्यादा रिटर्न ना मिले इन्वेस्टर को, बट रिटर्न जरूर मिले और मतलब इन्वेस्टर को नुकसान ना हो, इस चीज़ का ध्यान रखा जाता है। pms जो होता है, pms में इन्वेस्ट करने का मतलब ऐसा है कि आप बाइक टैक्सी में बैठे हो। बाइक टैक्सी में क्या होता है, एक अकेला पैसेंजर बैठा होता है। अब वो जो बाइक का जो ड्राइवर है, अगर पैसेंजर उससे रिक्वेस्ट करता है कि भैया बाइक टैक्सी आप फास्ट चलाओ, मुझे डेस्टिनेशन पर जल्दी पहुंचना है, तो ऑब्वियसली वो जो बाइक का ड्राइवर है वो फास्ट चलाएगा, क्योंकि उसके ऊपर एक पर्टिकुलर बंदे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सिर्फ एक ही बंदे की रिस्पॉन्सिबिलिटी, और वो बंदा खुद बोल रहा है कि मुझे जल्दी डेस्टिनेशन पर पहुंचना है, फास्ट गाड़ी चलाओ। अब इस दौरान अगर हादसा होता है, गाड़ी ठोकती भी है, तो नुकसान पैसेंजर का तो होगा, ऑब्वियसली होगा, बट वो रिस्क लेने के लिए तैयार था, इसीलिए उसकी रिक्वेस्ट पर ये सारी चीज़ें की गई है। तो इस तरीके का होता है pms, मतलब pms में आपको ज़्यादा रिटर्न देने की कोशिश की जाती है आपके रिक्वेस्ट के हिसाब से। इस दौरान एक्सीडेंट हो सकता है, मतलब इस दौरान आपको नुकसान हो सकता है। तो इस तरीके का दोस्तों होता है pms. हालांकि pms तीन तरीके के होते हैं। पहला होता है डिस्क्रेशनरी pms. इसमें क्या होता है, पोर्टफोलियो मैनेजर अपनी मर्जी से ही आपके अकाउंट में शेयर खरीदता और बेचता है, आपसे वो परमिशन नहीं लेता है। और दूसरा होता है नॉन डिस्क्रेशनरी pms. इसमें पोर्टफोलियो मैनेजर शेयर खरीदने के पहले वो आपसे परमिशन लेगा, आप जब उसको परमिशन दोगे तभी वो शेयर खरीदेगा, अदरवाइज नहीं खरीदेगा। और तीसरा होता है एडवाइजरी pms. एडवाइजरी pms में पोर्टफोलियो मैनेजर शेयर नहीं खरीदता है आपके अकाउंट में, बट वो आपको एडवाइस देता है शेयर खरीदने की, फिर वो आपका डिसीजन रहेगा आप शेयर खरीदते हो या नहीं खरीदते हो, वो सिर्फ आपको एडवाइस देगा। तो इस तरीके के तीन तरीके के ये pms होते हैं। दोस्तों mutual fund में आप विदाउट डीमैट अकाउंट भी इन्वेस्ट कर सकते हो, बट pms में इन्वेस्ट करने के लिए आपके पास डीमैट अकाउंट होना जरूरी है, क्योंकि आपके पर्टिकुलर डीमैट अकाउंट में ही शेयर खरीदे और बेचे जाते हैं, सारे ट्रांजैक्शन आपके डीमैट अकाउंट में ही होते हैं। तो इसीलिए pms में इन्वेस्ट करने के लिए आपके पास में डीमैट अकाउंट होना जरूरी है। दोस्तों अगर चार्जेस की बात करें तो pms में आपको mutual fund के मुकाबले ज़्यादा चार्जेस पे करना पड़ता है। एक से तीन परसेंट तक आपको मैनेजमेंट फीस पे करना पड़ता है, एक से तीन परसेंट तक आपको एंट्री फीस पे करना पड़ता है। इसके अलावा जो आपके डीमैट अकाउंट में शेयर खरीदे और बेचे जाते हैं उस पर आपको ब्रोकरेज एंड टैक्सेस भी लगता है। जिस तरीके से नॉर्मल ट्रेडिंग हम करते हैं उसमें ब्रोकरेज और टैक्सेस लगता है, वो यहाँ पर भी लगेगा। इसके अलावा मतलब मैनेजमेंट फीस और एंट्री फीस, इतने तरीके के चार्जेस इसमें होते हैं। मतलब कॉस्टिंग के हिसाब से देखा देखा जाए, चार्जेस के हिसाब से देखा जाए तो pms में चार्जेस आपको ज़्यादा लगेंगे। दोस्तों कुछ pms आपसे परफॉर्मेंस फीस भी ले सकते हैं। अब ये परफॉर्मेंस फीस क्या होती है, वो pms मान लो आपको बोलेगा कि हम आपको बारह परसेंट का रिटर्न देंगे, बट बारह परसेंट के ऊपर जो भी रिटर्न बनेगा उस पर हम आपसे ten percent twenty percent commission लेंगे, कमीशन चार्ज करेंगे। तो बारह परसेंट का तो रिटर्न आपको मिल गया, बारह परसेंट के ऊपर जो भी मिलेगा वो तो एडिशनल रिटर्न आपको मिला है, ठीक है। तो उस पर आपको ten percent, twenty percent, thirty percent जो भी वो pms का मतलब वहाँ पे लिखा हुआ रहेगा उस तरीके से आपको पे करना पड़ेगा। तो इस तरीके से pms परफॉर्मेंस फीस भी चार्ज करते हैं। दोस्तों pms में हर कोई इन्वेस्ट नहीं कर सकता है, बिकॉज pms में इन्वेस्ट करने के लिए Minimum investment limit जो है वो है पचास लाख रुपए आज के तारीख में। पहले ये लिमिट पच्चीस लाख थी, बट आज की तारीख में 50 लाख है और वो भी एक मुश्त, आपको एक मुश्त वन टाइम 50 लाख रुपए इन्वेस्ट करना पड़ता है PMS में। तो PMS में नॉर्मली जो एचएनआई लोग होते हैं वही लोग इन्वेस्ट करते हैं। अब हर किसी के पास तो एक साथ में 50 लाख रुपए इन्वेस्ट करने के लिए होते नहीं है, तो PMS में अगर देखा जाए तो हर कोई इन्वेस्ट नहीं कर पाता है। वही अगर हम दूसरी तरफ mutual fund की बात करें तो mutual fund में हर कोई इन्वेस्ट कर सकता है। मात्र पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये से ही आप mutual fund में इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हो। दोस्तों PMS में mutual fund के मुकाबले ज़्यादा रिस्क होता है, because PMS के जो पोर्टफोलियो मैनेजर है वो क्या करते हैं, एग्रेसिवली आपके अकाउंट को हैंडल करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न बने। तभी तो मतलब है ना PMS में पैसा इन्वेस्ट करने का। अगर PMS में उतना ही रिटर्न बनेगा जितना रिटर्न mutual fund में बनता है तो फिर लोग PMS में पैसा क्यों डालेंगे। PMS में इन्वेस्टमेंट की लिमिट है 50 लाख रुपए, इसके अलावा चार्जेस भी ज़्यादा लगते हैं PMS में। तो इतना कुछ करके अगर इन्वेस्टर आ रहा है तो ऑब्वियसली वो चाहेगा कि mutual fund से ज़्यादा रिटर्न मुझे यहाँ पर मिले, बट mutual fund के जितना ही रिटर्न अगर PMS दे रहा है तो फिर लोग PMS में पैसा नहीं डालेंगे। इसीलिए PMS का पोर्टफोलियो मैनेजर एग्रेसिवली आपके अकाउंट को हैंडल करता है ताकि mutual fund से ज़्यादा रिटर्न यहाँ पे बने। अगर PMS में mutual fund जितना ही रिटर्न बनेगा तो लोग फिर mutual fund में ही पैसा डाल देंगे, क्योंकि mutual fund में तो कोई इन्वेस्टमेंट की लिमिट नहीं है और mutual fund में चार्जेस भी कम है। तो इसीलिए जो लोगों की एक्सपेक्टेशन होती है PMS से, वो mutual fund से ज़्यादा रिटर्न पाने की ही होती है। दोस्तों आप रिस्क लेकर ज़्यादा रिटर्न कमाना चाहते हो और आप एक मुश्त 50 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकते हो तो फिर PMS आपके लिए हो सकता है। बट आप रिस्क नहीं लेना चाहते हो, सेफ और स्टेडी रिटर्न आप चाहते हो तो फिर mutual fund आपके लिए बेस्ट है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने समझने की कोशिश की है कि ये PMS क्या होता है, किन लोगों के लिए सही है, इसके क्या-क्या फीचर्स है, ये सारी बातें हमने देखी। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। This is Imran Sheikh signing off.